गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो? सब ठीक ठाक हैं? आज हम पढ़ेंगे Unit-4 का SEA SONG। सी मीन्स समुद्र और समुद्र का गाना, ठीक है। जैसे समुद्र की लहरें होती हैं, उनका जो साउंड होता है उसे एक गाने का रूप देकर उन उसकी जो आवाज़ है उसके बारे में है ये कविता। तो समुद्र के अंदर जो है वो पता नहीं कितने ही हज़ारों करोड़ों ऐसे चीज़ें होती हैं जो कि हम बाज़ार में यूज़ कर, बाज़ार से लेके यूज़ करते हैं। तो आप लोगों ने शंख देखा ही होगा। तो ये कविता है शंख के बारे में। तो एक बच्चे के द्वारा ये जो है इसकी व्याख्या की गई है। एक बच्चा समुद्र के पास जाता है और वहाँ उसे क्या मिलता है, वो क्या फील करता है, इसके बारे में ये कविता है। तो आओ हम सब इसे पढ़ते हैं। SEA SONG। I found a shell, a curly one. एक बच्चा समुद्र के किनारे रेत पे चल रहा था और उसे वहाँ पे एक शंख मिला, मुड़ा हुआ शंख। कर्ली वन होता है मुड़ा हुआ। लाइंग ऑन द सैंड, ये रेत पे पड़ा हुआ था, लाइंग पड़ा पड़ा हुआ। I picked it up and took it home. मैंने इसे उठाया, पिक्ड उठाना, और इसे घर ले आया। कोल्ड इनसाइड माई हैंड, ये मेरे हाथों में बहुत ठंडा लग रहा था। Mummy looked at it and then she held to it to my ear. Mummy ने इसे देखा और उसे अपने हाथ में लेके मेरे कानों से लगाया। And from the shell there came a song, और उस शेल से, उस शंख से एक गाना बज रहा था। Soft and sweet and clear, जो ध्वनि जो उस शंख से निकल रही थी वो बहुत ही सॉफ्ट थी, मीठी थी और साफ थी। सॉफ्ट मीन्स सॉफ्ट होता है अच्छा लगने वाला, सॉफ्ट वैसे तो नरम होता है लेकिन यहाँ पे अच्छा लगने वाला हम यूज़ करेंगे। आई वॉज सरप्राइज्ड, मैं हैरान हो गया। किससे? आई लिसन्ड हार्ड, मैं इससे सुन के हैरान रह गया। But it was really true, लेकिन ये सच था। I wish you had find a nice big shell. मेरी आ, सब लोगों आ, के लिए दुआ है कि आप लोगों को इससे भी बड़ा एक शेल मिले। And hear it singing too, और आप भी इसका जो संगीत है उसे सुने। तो ये थी हमारी कविता। मैं इसे इंग्लिश में एक बार आपको प्रोनाउंस कर देती हूँ ताकि आप बच्चे इसे सुन के प्रोनाउंस करना सीखें। SEA SONG। I found a shell, A curly one lying on the sand, I picked it up and took it home, cold inside my hand. Mummy looked at the looked at it and then she held it to my ear, and from the shell there came a song soft and sweet and clear. I was surprised. I listened hard, but it was really true. I wish you had find a nice big shell and hear it singing too. तो ये थी आपकी कविता। अब इसके न्यू वर्ड्स देखिए, इन्हें आपने कॉपी में लिखना है। शेल, शंख, हेल्ड, कानों से लगाना, ठीक है, या उठाना, सरप्राइज्ड, हैरान कर देना, कर्ली, मुड़ा हुआ, क्लियर, साफ। तो अब इसके क्वेश्चन आंसर हैं जो कि आप बच्चे लिखेंगे। Where did the child find the sea shell? बच्चे को शंख कहाँ मिला? समुद्री शंख कहाँ मिला? आंसर है the child found the sea shell lying on the sand. बच्चे को समुद्री शंख रेत पर पड़ा हुआ मिला। Number two, what did the child do with the shell? बच्चे ने शंख के साथ क्या किया? आंसर है the child picked up and shell, sorry, picked up the shell and took it home. बच्चे ने शंख उठाया और उसे घर। तीसरा क्वेश्चन है what did the child hear? बच्चे ने क्या सुना? Answer, the child heard a soft, clear and sweet song from the shell. बच्चे ने शंख में से एक बहुत ही अच्छा, साफ और मीठा गाना सुना। अब ये कुछ हमारे पास वर्ड बिल्डिंग है जो कि आपको इनका राइमिंग में बनाना है। राइमिंग वर्ड्स होते हैं जिनका साउंड एक जैसा होता है आपस में। तो इसका नीचे इन्होंने दिए हैं कुछ word, found, cold, took, sand, mummy, look, hand, sound, bold, tummy, इस तरह से। तो इनका आपको आपस में मैच करना है एक जैसा साउंड, जैसे कि फाउंड का साउंड, कोल्ड का बोल्ड, टुक का लुक, सैंड का हैंड और मम्मी का टमी। आगे हम करेंगे उल्टे शब्द, ऑपोजिट वर्ड्स। तो ऑपोजिट वर्ड्स में क्या है? फाउंड का लॉस्ट, फाउंड होता है मिलना और लॉस्ट होता है खोना। हार्ड का सॉफ्ट, हार्ड होता है सख्त और सॉफ्ट होता है नरम। इनसाइड अंदर की ओर और आउटसाइड बाहर की ओर। पिक उठाना, ड्रॉप फेंकना या गिराना।
ट्रू सच, फॉल्स झूठ या गलत। कर्ली मुड़ा हुआ, कर्ली का ऑपोजिट स्ट्रेट सीधा। टुक लेना, गिव देना। बिग बड़ा, स्मॉल छोटा। केम आना, वेंट जाना। केम मीन्स आया और वेंट मीन्स गया। कोल्ड सर्दी या ठंडा, हॉट गरम। स्वीट मीठा, बिटर कड़वा। टॉल लंबा, शॉर्ट छोटा। इस तरह से आगे हमारे हैं चूज द राइट वर्ड. आपने, आपको दो वर्ड दिए हैं, उनमें से आपने फिलिंग द ब्लैंक्स भरने हैं, जिसमें है नंबर एक, the sea is very very dash big और फार। सबसे पहले इनके मीनिंग पता होने चाहिए। बिग बड़ा और फार दूर। तो जो समुद्र था वो बहुत बहुत बड़ा था, तो इसलिए big. Number two, you can not dash hear oblique see the other side. आप समुद्र के दूसरी तरफ क्या नहीं कर पाते, सुन नहीं पाते या देख नहीं पाते, तो सी देखना, इसलिए यहाँ हम भरेंगे सी। हियर मीन्स होता है सुनना। Number three, you dash can और can not cross the sea. आप समुद्र को पार कर सकते हैं और नहीं कर सकते हैं, तो हम कर सकते हैं थ्रू शिप, तो इसलिए can. Number four, you can cross it in a dash bus और शिप। समुद्र में क्या जाएगा, बस जाएगी या शिप जाएगा, तो शिप जाएगा, इसलिए you can cross it in a ship. तो बच्चों ये आज आपका लेसन है, इसे आप ध्यान से सुनना, प्रोनाउंस करने की कोशिश करना और जितनी भी एक्सरसाइज है वो सारी सुन के या देख के कॉपी पे आपने लिखनी है। Okay, bye.